तो दोस्तों आज के video में यार ना हम थोड़ा सा यार एक्सपेरिमेंट करके देखने वाले हैं। एक्सपेरिमेंट क्या होने वाला है, देखो जैसा कि आपको पता ही है भाई, एक आपका मार्केट में बहुत ही तगड़े लेवल पे AI tool चल रहा है जिसको हम chatGPT के नाम से जानते हैं, और वहीं पर दूसरी तरफ google ने भी जो है अपना AI tool लॉन्च कर दिया है जिसको हम भाई google bard बोल रहे हैं। तो आज हम दोनों AI tool का यूज़ करेंगे ना, और उन AI tool की मदद से अपना एक tool website बनाने का ट्राई करेंगे और देखेंगे भाई कि कौन सा AI बढ़िया हमारे लिए जो है वो tool website बना पा रहा है, क्या fully functional tool website बना पा रहा है, और अगर भाई जैसा भी बना रहा है उसमें क्या कमियां हैं, क्या चीज़ है। हालांकि जो google का बार्ड है वो अभी एक्सपेरिमेंट बेसिस पे चल रहा है, बट स्टिल जो है हम एक कंपैरिजन करके देखते हैं और भाई आपको एक थोड़ा सा नॉलेज भी मिलेगी किस तरीके से यार जो है वो AI tool website का हम यूज़ करके ना अपने लिए यार एक, एक कह सकते हो यार एक बेसिक लेवल का tool website हमारा तैयार हो जाएगा। फिर अगर आपको कोडिंग आती है आप उसमें और ज़्यादा एनहांसमेंट करके आप कई सारे जो है उससे टूल क्रिएट करवा सकते हो और उसको अलग अलग कीवर्ड में टारगेट करवा करके अगर आप रैंक कर ले जाते हो तो भाई adsense अप्रूवल ही मिलता है tool website में, जानते हो तो हो गई। और भाई अगर adsense अप्रूवल ले जाओगे, ट्रैफिक वगैरह लेकर के आ, आ जाओगे, चाहे भले सोशल मीडिया से लाओ, google से लाओ, कहीं से भी लाओ, अगर ट्रैफिक वगैरह आ जाएगा ब्लॉग पे तो अर्निंग वगैरह भी हो जाएगी। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारे वीडियोज़ बनाए हैं, कुछ मैंने आपको बताया भी है कि कैसे chatGPT का यूज़ करके जो है tool website वगैरह बनाते हैं। आपको हेल्प कर सकता है chatGPT काफ़ी कुछ एक tool website बनाने में, प्लगइन्स वगैरह बनाने में, मतलब बहुत कुछ। तो चलो यार एक्सपेरिमेंट वगैरह जो है वो स्टार्ट करते हैं। तो यार हम आ चुके हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर और भाई ये है अपना चैनल AskRohit. अगर अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर दो भाई, क्या कर रहा हो, और इस video को भी भाई जो है वो लाइक कर देना ध्यान से। अब अगर आप tool website बनाना चाहते हो यार या blogging वगैरह करना चाहते हो तो आपको यार होस्टिंग वगैरह की जरूरत पड़ती है। तो डिस्क्रिप्शन में यार आपको लिंक दिया हुआ है जिसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट होस्टिंग वगैरह मिल जाएगी, और अगर कोई कूपन कोड अवेलेबल होगा तो कूपन कोड वगैरह भी मिल जाएंगे। हालांकि होस्टिंगर में तो मेरा आपको coupon code, custom coupon code वगैरह मिल जाएगा इसी चैनल के नाम से AskRohit, और आप उसे अगर टाइप करोगे तो आपको इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट जो है वो होस्टिंग वगैरह मिल जाएगा। तो होस्टिंग लेने के बाद अगर आप मेरे लिंक से क्लिक करके कूपन कोड यूज़ करके होस्टिंग वगैरह लेते हो तो उसके बाद जो इनवॉइस हो मुझे मेल कर देना, मेरी तरफ से जो भी यार आपको सपोर्ट वगैरह होगा यार वो मैं आपको अपनी तरफ से पूरा प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा। ये मैं आपके लिए एक्स्ट्रा में एक चीज़ जो है वो कर सकता हूँ। तो चलो यार बैक टू द टॉपिक, अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। तो video को यार ध्यान से लाइक कर देना भाई, बड़ा ही मज़ेदार video होने वाला है, आपको समझने वाला है भाई कि कहाँ कहाँ पे किसको जो है वो आप यूज़ करने वाला हो। तो सबसे पहले भाई भाई हमने खोल लिया है google bard, जिसका भाई यूआरएल आप देख सकते हो bard dot google dot com, इस तरीके से जो आपको दिख जाएगा। अब हम आज के में कौन सा tool website बनाने वाले हैं, देखो tool website तो बहुत है मार्केट में। एक आपने देखा होगा यार क्यू आर कोड जनरेटर करके जो है एक मान लो हमने कीवर्ड टाइप करते हैं और क्यू आर कोड जनरेटर से देखोगे तो आपको ऐसी कई सारी वेबसाइट वगैरह आपको देखने को मिल जाती है। अब देखो ये ना काफ़ी सारी एडवांस वेबसाइट है। अब इस तरीके के एडवांस एडवांस वेबसाइट जैसे कि यूआरएल को जो है वो क्यू आर कोड में कन्वर्ट कर दे। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं अपनी वेबसाइट का नाम जो है यहाँ पे टाइप करता हूँ और थोड़ा सा यहाँ पे इनवैलिड हो गया, इसको सही से जो है हम टाइप करते हैं एच टी टी पी एस लगा करके। अब देखो यहाँ पर हमारा जो है ये क्यू आर कोड आ गया। फिर इसमें देखो क्यू आर कोड को ना और भी कस्टमाइज करने के ऑप्शन दिए, मतलब काफ़ी अच्छा खासा जो है उन्होंने टूल बना रखा और लंबे समय से टूल चल रहा है। तो अब इतना एडवांस टूल तो आपको chatGPT google bard बना के नहीं दे पाएंगे, आपको इसके कुछ सेक्शन बना करके दे पाएंगे। आप टुकड़ों में जो है इस तरीके का टूल जो है बना सकते हो, बट इतना एडवांस बनाने के लिए भाई आपको खुद कोडिंग सीखनी पड़ेगी। अगर कोई बोल रहा है कि भैया इतना एडवांस टूल अभी फिलहाल के टाइम पर chatGPT या google bard बना देंगे, तो भाई अभी नहीं, अभी ये पॉसिबिलिटी नहीं है। मे बी फ्यूचर में हो सकती है कि आप सीधे टाइप करो और आपको जो है हाई लेवल का टूल बन करके मिल जाएगा। आप सीधे जिप में डाउनलोड करो और सीधे जो है अपनी होस्टिंग वगैरह में डाल दो। तो अभी तो नहीं है, बट आपको काफ़ी कुछ जो हेल्प कर देगा। हम क्या करते थे यार, tool website के लिए या कोडिंग के लिए दर दर भटकते थे, बट वो काम हमारा बहुत आसान हो गया क्योंकि AI टूल की मदद से। इनकी मदद से क्या है ना, हमें काफ़ी आसानी से हमें जो कोड चाहिए होता है रिलीवेंट कोड वगैरह मिल जाते हैं। अब देखो इस तरीके की वेबसाइट पर adsense वगैरह अप्रूवल लगे रहते हैं। देखो यार कई बार जब मैं किसी tool website के बारे में बात करूँ ना, तो उसका मतलब ये नहीं कि आपको वही tool website बनाना है। प्रोसेस सीखो, कैसे काम होता है, किस तरीके से चीज़ें करी जा रही है। क्योंकि अगर मैं वीडियो बना रहा हूँ tool website का, बीस पच्चीस हज़ार लोग वो वीडियो देख लेंगे, सभी लोग सेम ही चीज़ बनाने लगेंगे, तो भाई रैंक कौन करेगा यार। और tool website में पता ही है आपको भाई, उसमें क्या होता है ना कि जो बंदा पहले पेज पर रैंक कर गया और पहली दूसरी तीसरी पोजीशन तक में आ गया, मेन उन्हीं को ही ट्रैफिक मिलेगा। ये कोई इन्फॉर्मेटिव ब्लॉग नहीं होता है कि आप दूसरे पेज में google के रैंक करो, वहाँ कोई नहीं जाता tool website में। तो ये फंडा है यहाँ पर, इसमें आपको पहली दूसरी तीसरी पोजीशन तक ही रैंक करना पड़ेगा, तभी आप मेजर ट्रैफिक जो है वो लेकर के जा पाओगे tool website में। तो ये कुछ फंडा है, आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया। तो ये जो क्यू आर कोड है इसका एक बेसिक वर्जन जो है हम ट्राई करने वाले हैं कि भाई google bard का यूज़ करेंगे पहले, उसके बाद जो है वो chatGPT का यूज़ करेंगे, देखेंगे कौन जो है वो मैं एक बेहतर टूल बना करके दे पा रहा है, जो भी बेसिक फीचर के साथ। तो हम सिर्फ इसका एक नॉर्मल सा, जैसे ये फ्री टेक्स्ट लिखा हुआ है ना यहाँ पर, जैसे मैं कोई टेक्स्ट डालता हूँ तो हमको यहाँ क्यू आर कोड मिल जाता है। हम सिर्फ यही देखेंगे कि text to Q R code से रिलेटेड जो है वो हम कुछ बनाने का ट्राई करते हैं। तो ये बार्ड है, बार्ड हमने ओपन कर लिया। आप भी जो अपनी सेम जीमेल आईडी से लॉगिन करके bard dot google dot com का एक्सेस कर सकते हो। ऑलरेडी यार मैंने प्रॉम्प्ट जो है वो कुछ ऐसे टाइप कर लिया होता है, जैसे कि create responsive text to Q R code generator tool in jQuery and material design. Material design आप जैसे ये तो आप देख रहे हो ना, जो मैंने अभी आपको दिखाया, ये जो है मटेरियल डिज़ाइन में ही बना हुआ डिज़ाइन है। काफ़ी एडवांस डिज़ाइन होता है, जो आप मोबाइल के लेटेस्ट टाइम पर आप एंड्रॉयड के जो जी यू आई वगैरह देख रहे हो ना, वो सब यार मटेरियल डिज़ाइन का ही यूज़ करके बने, काफ़ी कूल लगते हैं, काफ़ी बढ़िया लगते हैं। मैं भी सोच रहा हूँ जो अपने नेक्स्ट प्रोजेक्ट वगैरह बनाऊंगा ना यार, वो आप मटेरियल डिज़ाइन को ही लेकर के बनाऊंगा, काफ़ी बढ़िया लगते हैं। आप google adsense को देख लो, एनालिटिक को देख लो, सब मटेरियल डिज़ाइन पे उनका जी यू आई वगैरह बना हुआ है। तो मैंने प्रॉम्प्ट डाला भाई, इसको हम जो है वो एंटर कर देते हैं। अब इसका एक सिस्टम ये है ना कि ये ना chatGPT के तरीके यहाँ लिखता नहीं रहता है। ये क्या मैंने यहाँ पे प्रॉम्प्ट डाला, अपना सारा जब ये अपना प्रोसेस कर लेगा तो एक ही बार में देखो इसने जो है हमें ये कोड करके दे दिया। अब जिस तरीके से इसने यार ये कोड करके हमें दिया है ना, उस तरीके से बहुत ही बेसिक टाइप का लग रहा है और पता नहीं मुझे तो थोड़ा सा डाउट हो रहा है कि यार ये कोड जो है वो सही फंक्शनल चलेगा भी कि नहीं चलेगा। डिज़ाइन तो हो सकता है बना दे बट फंक्शनल पता नहीं चलेगा कि नहीं चलेगा। चलो इसको कॉपी करके देखते हैं। देखो सिर्फ इतना ही कोड है ये। इसको कॉपी करने के बाद जो है वो हम जाते हैं कोड पेन वाली वेबसाइट पर। यहाँ पर हमको एक बेसिक बेसिक ओवरव्यू मिल जाएगा कि ये कोड जो है वो सही से फंक्शनल कर रहा है, क्या उसका डिज़ाइन है, किस तरीके की चीज़ है। देन फर्दर जो है इसको हम यूज़ कर सकते हैं। तो उसको हमने यहाँ से करा कॉपी और कॉपी करने के बाद देख सकते हो यहाँ पर जो है हमारा डिज़ाइन बन करके आ गया। तो डिज़ाइन तो मटेरियल डिज़ाइन का यूज़ है, दिख रहा है बिल्कुल बढ़िया से। यहाँ पर जो है टाइटल वगैरह भी आ रहा है, बटन वगैरह भी आ रही, बट फंक्शनैलिटी मेन है। हालांकि इसने यहाँ पर जो है वो जेक्वेरी वगैरह का कोड तो लिखा हुआ है, बट ये क्या ये कन्वर्ट कर रहा है या नहीं कन्वर्ट कर रहा है वो हमें यहाँ पर देखना पड़ेगा। तो एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर मैं लिखता हूँ हेलो वर्ल्ड। मैंने यहाँ पर जो है वो हेलो वर्ल्ड टाइप, टाइप किया और उसको हम जनरेट बटन पे क्लिक करते हैं। जैसा कि हमने जनरेट बटन पे क्लिक किया मतलब फंक्शनैलिटी वर्क नहीं कर रही है। जो भी कोड हमने google bard से Tool Website बनवाने के लिए यार करा वो नहीं वर्क कर रहा है। एरर वगैरह क्या आ रही है वो भी जो है हमको यहाँ पे एक idea मिल जाएगा। अगर मैं यहाँ पे कंसोल पे क्लिक करूँ तो कंसोल पे क्लिक करने के बाद हमको यहाँ पे पता चल रहा है कि ये जो Q R code is not defined, मतलब यहाँ पर जो कोई एक पैरामीटर है ना, ये, ये फंक्शन यहाँ पर जो है वो डिफाइन नहीं, क्योंकि इसकी कोई लाइब्रेरी है ही नहीं यहाँ पर, कोई भी ना ही कोई सी डी एन से कॉल कराई गई हुई, ना ही यहाँ पर कुछ उस लाइब्रेरी के बारे में चीज़ लिखी। मतलब इस कोड में जो है ना वो कुछ मिसिंग, मिसिंग है, कोई प्लगइन या कोई लाइब्रेरी जो है मिसिंग है। तो इसको जो है हम स्किप करते हैं, मतलब google bard से हमारा जो है वो Tool Website नहीं जनरेट हो पाया क्यू आर कोड से रिलेटेड। अब जो है वो हम chatgpt को यूज़ करने वाले हैं और सेम प्रॉम्प्ट जो है वो हम chatgpt पर लिखते हैं। इसको जो है हम यहाँ से हटाते हैं और यहाँ पर जो हमने प्रॉम्प्ट टाइप किया हुआ तो वो यहाँ से हम कॉपी कर लेते हैं। सेम हमने यहाँ से कॉपी करा और यही जो है सेम प्रॉम्प्ट जो है वो हम chatgpt पे देते हैं और इसको हमने यहाँ पर एंटर कर दिया। एंटर करने के बाद chatgpt ने जो है भाई अपना काम करना स्टार्ट कर दिया वो, और यहाँ पर जो है एक प्रॉपर एच टी एम एल वगैरह जो है वो डिज़ाइन होना स्टार्ट हो गई है। साथ ही साथ जो है यहाँ पर हम देख सकते हो क्यू आर कोड का भी जो है, अब देखो यहाँ पर एक साफ साफ चीज़ हमें देखने को मिल रही है कि इसने सी डी एन से जो है वो क्यू आर कोड की जो लाइब्रेरी है वो यहाँ पर इंक्लूड कर दी। ठीक है, chatgpt ने जो हमें क्यू आर कोड का यहाँ पर दिया हुआ है कोड, उसको जो है हम यहाँ से कॉपी करते हैं। सिंपल सा यहाँ पर हमने किया कॉपी बटन पे क्लिक और फिर हम जो है यहाँ पर जा कर के कोड पेन वाली साइट में वापस से जो है इसको पेस्ट करते हैं, और क्योंकि यहीं पर जो है हम टेस्ट कर पाएंगे कि जो कोड है सही से वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। अब ये देख सकते हो यहाँ पर ये भी जो सेम डिज़ाइन है, मटेरियल डिज़ाइन का यूज़ हुआ है और इसने भी हमको जो है एक बेसिक लेवल का बढ़िया सा Tool Website दे दिया हुआ है क्यू आर कोड जनरेटर। अब ये दिखने में तो बिल्कुल बढ़िया सा दिख रहा है। अब इसकी फंक्शनैलिटी, क्योंकि जो हमने बार्ड से, google bard से कोड जनरेट करा हुआ तो उसकी फंक्शनैलिटी में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम थी, क्योंकि वो फंक्शनैलिटी वर्क ही नहीं कर रही थी। अब देखते हैं इसकी फंक्शनैलिटी वर्क कर रही है नहीं कर रही, क्योंकि डिज़ाइन तो फुल्ली रिस्पॉन्सिव लग रहा है। अब यहाँ पर भी हम सेम टेक्स्ट लिखते हैं हेलो वर्ल्ड। हेलो वर्ल्ड लिखने के बाद जैसे ही मैं जनरेट बटन पे क्लिक कर सकता हूँ, देख क्लियर देख सकते हो यहाँ पर जो है वो क्यूआर कोड जनरेट होकर के आ गया। मतलब हम ये कह सकते हैं कि अभी बार्ड में अगर हम कोई Tool Website बनाना चाहें या कोडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज़ करना चाहें तो ये उतना बढ़िया रिजल्ट नहीं दे रहा है, काफ़ी कुछ चीज़ें जो है इसमें मिसिंग आ रही है। वहीं पर अगर हम chatgpt को देखे जा करके तो ये काफ़ी बढ़िया रिजल्ट दे रहा है, क्योंकि मैंने कई सारे वीडियोस इस चीज़ के ऊपर बनाए थे जिसमें कोड अगर इससे हम जनरेट कर रहे थे तो उसकी फंक्शनैलिटी प्रॉपरली वर्क कर रही थी। तो ये यार एक टेस्ट था और वो टेस्ट में अगर हम बात करें जाकर के एक Tool Website अगर हमें बनाना है, google bard का यूज़ करें या chatgpt का यूज़ करें, तो मुझे लग रहा है कि chatgpt जो है वो काफ़ी बढ़िया रिजल्ट दे रहा है और आप अपने लेवल पे जो है वो एक्सपेरिमेंट वगैरह करके देख सकते हो। हालांकि यहाँ पे google bard में यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है एक्सपेरिमेंट, तो हो सकता है आगे इसमें जाकर ये कुछ और इंप्रूवमेंट हो, जो इंप्रूवमेंट होने के बाद हो सकता है ये हमें और बेटर तरीके से रिजल्ट वगैरह जो है वो दे पाए। बट अभी करंट टाइम पे अगर हम देखें जा करके तो इसका, इसका अगर हम ये रिजल्ट देखें और इसका हम रिजल्ट देखें तो लुक वाइज भी हमें काफ़ी अच्छे तरीके से देखने को मिलता है। बट हमें लुक से क्या लेना देना, हमें तो मेन मतलब है भाई फंक्शनैलिटी प्रॉपरली वर्क करनी चाहिए। और इसका अगर हम यहाँ पर देखें जा करके तो ये फंक्शनैलिटी प्रॉपरली वर्क कर रही है और इसने हमको जो है बढ़िया से एक Q R code generator tool बना करके दे दिया। इस तो भाई आज का जो वीडियो है वो यहीं तक रखते हैं। चैनल वगैरह ना सब्सक्राइब किया हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दो, इस वीडियो को भी जो है वो ध्यान से लाइक कर देना। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में।